हलो दोस्तों नमस्कार मैं सौरब स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल सौफ्ट इस्टडी में तो दोस्तों यहां पर पीवी की तरफ से बल तीन के जो है रूल बुक जारी कर दी गई है तो दोस्तों यह रूल बुक आपके सामने हैं कंप्लेट इंफ करेंगे ठीक है तो दोस्तों यहां पर सबसे पहले बता दें कि पीवी की बैप साइट पर जो रूल बुक आई है इस रूल बुक में अभी बहुत सारी इंफॉर्मेशन नहीं है यह मैं आपको आगे बताऊंगा तो सबसे पहले जो यहां पर इंपोर्टेंट बनता है उसे जनवरी मनलब आज से ही और इसमें आप 20 जनवरी तक आविदन कर सकते हैं और इसमें आप संसोधन कर सकते हैं आविदन पत्र में 25 जनवरी 2020 तक ठीक है और एक और इंपोर्टेंट डेट है यहां पर परिक्षा दिन वा दिनांग परिक्षा का दिनांग कपसे प्रारंब हो तो आप देख सकते हैं 25 अप्रेल 2020 से आपकी जो परिक्षा हैं वो प्रारंब हो जाएंगी और इसके लावा दोस्तों यहां पर देखते हैं जो परिक्षा फीस है आपको पे करनी होगी वो अनारक्षित अभ्यारतियों के लिए मनलब जनरल के इंडियेट के लिए यहां पर टोटल 600 रुपे पे करनी होगी ठीक है यहां पर दोस्तों पीई बी और इसकूल सक्षा बभाग दोनों फीस आपसे आपसे यहां पर दोनों के दोवारा आपसे फीस ली जाएगी ठीक है पीई बी के दोवारा और इसकूल सक्षा बभाग के दोवारा इसका 600 रुपे आपस इसके अती रखते लजिस्टर सिटीजन यूजन के माध्यम से लॉग इन कर फॉर्म भरने वाले पोर्टल सुल्क 20 रुपे दे होगा तो आपको 60 रुपे अश्टरा पे करने होगा इस परकार 660 रुपे पे करने होगा ठीक है और अनारक्चत बर्ग के जो कैंडियेट हैं उन हाँ इसे अभी हम इसे अधूरा मानके चल सकते हैं और साथ ही साथ दोस्तों अभी इस जो रूल वुक है इसमें वेकेंसी की जानकारी भी नहीं है कि पीवी ने कितनी वेकेंसी से चब वाग ने कितनी वेकेंसी यहां पर निकाली है तो अभी वेकेंसी की जानकारी यहां प पर अप्रेल 2020 से आपके एक्जाम आरंब हो जाएंगे और दो पाली में आपके आरंब होंगे पहला है साड़े आठ से नो बजे मतलब यह 9-11 तक आपका एक्जाम होगा ठीक है और इसमें रपोर्टिंग टाइम होगा आपका साथ से आठ बजे तक और महत्फूर ने दिस चार बजे तक टोटल तेड़ घंटे का रहेगा और दो पहर दस से एक दो पहर बारा बजे से एक बजे तक ठीक है इसमें आपका रिपोर्टिंग टाइम रहेगा और महत्फूर ने दिस पढ़ने का समय एक पचास से दो बजे तक आपका रहेगा इसके अलावा दोस्तों दो आपकी मिन्यम मार्क्स की रिक्वार्मेंट होगी वह 50% अनारक्चत बर्ग के लिए ठीक है यहां पर दोस्तों 50% होगी अनुसोच जाती अनुसोच जन जाती अन पच्ड़ा वर्ग और दिब्यांग बैक्तियों के लिए ठीक है तो यह आरक्चत बर्ग है और 60% होगी अनारक्षदबर्ग के लिए ठीक है और यहां पर भी दोस्तों अभी आप देख सकते हैं सक्षक पात्ता परिक्षा में अर्य होने के लिए मनलब इस पात्ता परिक्षा को पास करके अगली प्रोसेस के लिए चैन होने के लिए यहां पर आपको 50% मार्क्स मतलब 1500 मैसे टोटल जानकारी नहीं दी गई है ठीक है और जब हम नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं चलते हैं नीचे इंपोर्टन जानकार्य को यहां पर देख लेते हैं एक बार तो यहां पर दूस्तों एक बार फिर से आप देख सकते हैं आविधन पत्र भादने का जो समय साड़ी है वही यहاं पर पर फिर से दिगए है ठीक है और फिर से एक बार यहां पर जो इन्फोर्मेशन है वो यहां पर दी गई है जिसे आप देख सकते हैं भरने का कुल समय 15 दिन का और ठीक है यहां पर 20 दिन का जो है आपका संसोदन सहित को यदि मिला दिया जाए तो 20 दिन का आपके पास समय है और यहां पर फिर से दो परिच्छा का किंद्र होगा तो भोपाल इंदौर जवलपुर गौालियर अजिन नीमच रतलाम मंदसौर सागर सतना खंडवा गुनाद दमू सीधी चिंदवाड़ा और बालगा ठीक है टोटल सोलह जिलों में परिच्छा का किंद्र बनाया जाएगा इसके लावा दोस्तों नीचे चलते हैं तो आप देख सकते हैं यह सिलेवस दिया गया है और दोस्तों कम्प्लीट वही सिलेवस यहां पर दिया गया है जो मैंने एक सिलेवस की वीडियो बनाई थी ठीक है कम्प्लीट सिलेवस की उसमें आपको सेम सिलेवस मैंने बताया था ठीक है और सेम सिलेव जब आप यहाँ पर नीचे देखते हैं तो जो इसके चैप्टर हैं वो ही क्रमबाइज बिलकुछ सेम ही लिखे हुए हैं अर्था स्लेवास में किसी प्रकार से चेंजिस नहीं देखने को मिला है तो यहाँ पर दोस्तों इतनी ही इन्फॉर्मेशन इस रूल बुक सा भी निकल के सामने आ रही है जो इन्फॉर्मेशन नहीं है जैसे की अभी जो है इस क्राइटेरिया इस क्राइटेरिया के अलावे यहाँ पर वेकंसी की डीटेल और EWS के जो केंडियेट हैं उनके लिए आ दूसरी रूल बुक जारी होगी जिसमें वेकंसी ठीक है और EWS क्राइटेरिया के संबंद में उसमें जरू से इन्फॉर्मेशन दीज आएगी तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही ठीक है बिग अपडेट है आप सभी के लिए वीडियो को लाइक जरू कर दें साथ ही सा चैनल को यदि आपना भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और से शेल जरू करें अपने दोस्तों तक अब आपसे मुलाकात होगे इसकी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जैंद